तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। How will you separate a mixture containing kerosene and petrol, difference in their boiling point is more than 25 degree Celsius which are miscible with each other. तो हमें यहाँ पे kerosene एंड petrol को क्या करना है, दोनों को अलग करना है और इन दोनों के बीच का जो बॉइलिंग टेम्परेचर है वो यहाँ पे क्या है, मोर देन 25 डिग्री सेल्सियस है और ये आपस में क्या है, मिल जाते हैं, मतलब मिसेबल है। तो हमें इसको सेपरेट करने के लिए कौन सा प्रोसेस यूज़ करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे डिस्टिलेशन प्रोसेस को यूज़ करना पड़ेगा। तो जो आपको यहाँ पे राइट साइड डायग्राम दिख रहा है, ये हमारा कौन सा प्रोसेस है, ये हमारा यहाँ पे है डिस्टिलेशन प्रोसेस। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हमारा यहाँ पे है डिस्टिलेशन प्रोसेस। तो इस प्रोसेस में यहाँ पे क्या होता है, अगर दोनों यहाँ पे जो लिक्विड है इन दोनों का टेम्परेचर यहाँ पे 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होगा तो हम यहाँ पे आसानी से सेपरेट कर पाएंगे। इस डायग्राम में आपको यहाँ पे सॉल्ट वाटर दिख रहा होगा, इसकी जगह हम यहाँ पे क्या लेंगे, kerosene एंड petrol लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसकी जगह हमें यहाँ पे क्या लेना है, kerosene लेना है एंड petrol लेना है। इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको बर्नर से हीट करेंगे। बर्नर से हीट करने के बाद यहाँ पे थर्मामीटर लगा पड़ा है तो हमें यहाँ पे इसका टेम्परेचर भी पता रहेगा। तो जैसे जैसे यहाँ पे इसका टेम्परेचर राइज होगा वैसे वैसे जो हमारा petrol है वो हमारा किस में चेंज होगा, वेपर में चेंज होगा। तो वेपर में यहाँ पे चेंज होने के बाद ये हमारा कहाँ पर जाएगा, कंडेंसर में जाएगा भाप बन के। तो कंडेंसर में हमारा यहाँ पे क्या होता है, इसको ठंडा करता है, जो वेपर होता है उस गैस को यहाँ पे क्या करता है, ठंडा करता है, क्योंकि यहाँ पे साइड में क्या रहते हैं, वाटर रहते हैं। क्या रहते हैं यहाँ पे, वाटर रहते हैं। तो ठंडा करने के बाद ये किस में चेंज कर देता है, वेपर को वाटर में चेंज कर देता है। और धीरे धीरे यहाँ पे दूसरे फ्लास्क में यहाँ पे क्या होगा, हमारा जो petrol है वो इकट्ठा होता रहेगा। तो इस प्रोसेस से हम यहाँ पे kerosene एंड petrol को अलग कर सकते हैं। तो kerosene हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, बच जाएगा, क्योंकि kerosene का बॉइलिंग टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो petrol यहाँ पे सबसे पहले वेपर में चेंज होगा, कंडेंसर से यहाँ पे ठंडा होगा, फिर दोबारा यहाँ पे लिक्विड में चेंज हो जाएगा और हम यहाँ पे इसे दूसरे फ्लास्क में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे सिंपल प्रोसेस है जो कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, जो कि मैंने यहाँ पे लेफ्ट साइड स्टेटमेंट में यही चीज़ लिखी हुई है। मैं यहाँ पे फिर से पढ़ के बता देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो डिफरेंस है दोनों के बीच का कितना है, 25 डिग्री सेल्सियस है। तो हम यहाँ पे सिंपल डिस्टिलेशन प्रोसेस से दोनों को अलग कर पाएंगे। तो यहाँ पे क्या है, जो mixture of kerosene and petrol है इसको हमें किस में लेना पड़ेगा, डिस्टिलेशन फ्लास्क में लेना पड़ेगा। ये जो हमारे यहाँ पे क्या था, डिस्टिलेशन फ्लास्क था, जिसमें हमने यहाँ पे क्या ले लिया, kerosene एंड petrol को ले लिया। अब यहाँ पे जो थर्मोमीटर है वो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इससे हमें यहाँ पे इनके टेम्परेचर का पता रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जो बॉइलिंग टेम्परेचर होता है वो यहाँ पे petrol का कम होता है, तो वो जल्दी यहाँ पे वेपर हो पाएगा। तो हमें यहाँ पे जो हीट देनी है वो काफ़ी धीरे धीरे करके देनी है, क्योंकि तेज़ी से देंगे तो दोनों ही वेपर में चेंज हो जाएंगे और हमें यहाँ पे टेम्परेचर का इतना पता नहीं चलेगा। इसलिए हमें यहाँ पे जो हीट देनी है वो काफ़ी धीरे धीरे करके देनी है। तो यहाँ पे आगे क्या लिखा है, on heating the distillation flask with the burner, the petrol having lower boiling point distills over first and collected in a suitable container. तो यहाँ पे जो petrol है वो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले वेपर में चेंज होगा और वेपर में चेंज होने के बाद वो कंडेंसर से गुजरेगा, जिसकी वजह से वो यहाँ पे लिक्विड में चेंज हो जाएगा। वो हम यहाँ पे दूसरे कंटेनर में इसको स्टोर करके रख सकते हैं और kerosene हमारा यहाँ पे डिस्टिलेशन फ्लास्क में ही बचा रह जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पे दोनों को सेपरेट कर पाएंगे। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।